साथ्यों, दिल्ली ने 21 सदी का आधुनिक से आधुनिक इन्फास्टक्चर हो, ट्रांस्पोर्ट का आधुनिक सिस्टिम हो, यहां के लोगों को आधुनिक टेक्नोलोजी का पुरा लाब मिले, यहां के लोगों के पास सारी बुनियादी सुविदाय मोजूद हो, स्वच्छ पानी हो, स्वच्छ हवा हो, यह हमारी सरकार की प्रात्विक्ता है. हम जो संकल्प लेते हैं, उस संकल्प को सिद्ध करते हैं, यही हमारी भाजपा की पैचान है, यही भाजपा सरकार की पैचान है. भाई योर बहनों, याद करिए, दिल्ली में इस्टन और वेस्टन पेरिफिरल एक्सप्रेस वे, इसका काम कितने बर्सों से चल रहा था, लोग इंतजार करते करते ठक गए थे, कि न जाने कब, पैरिफिरल एक्सप्रेस का काम पूरा होगा, बर्सों से अटका हुआ ये काम पूरा किया, दिल्ली में हमारी सरकार बनने के बाद, सांगरे अवरोदों को दूर करते हुए, रिकार्ड समय में, ये दोनों पेरिफिरल एक्सप्रेस वे तैयार हो चुके हैं, इसके कारण, आज करीब, 40,000 ट्रक, 40,000 ट्रक हर रोज, जो पहले दिल्ली के अंदर से गुजरते थे, वो आज दिल्ली के बहार-बहार निकल जाते हैं, सोचिये, दिल्ली में आने वाला ट्रफिक और प्रदूशन करने में, प्रदूशन को कम करने में, इस व्यवस्ताने, इस नए इन्फासेक्टर ने कितनी बड़ी मदद मिली, इसी तरह, अक्षरदाम, मयूर विहार के पास, जो दिल्ली मेरट एक्ष्प्रेस वे का काम हुआ है, सोला लेन की सरक बनी है, उसने दिल्ली से गाजिया बाद आने जाने वालों को बड़ी राहत दी है, यही नहीं, इस समय रैपीड रेल सिस्टिम पर भी तेजी से काम चल रहा है, दिल्ली वार मेरट आने जाने में, गंटे सवा गंटे से जादा न लगे, इस दिशा में हम काम कर रहे हैं, रैपीड रेल सिस्टिम के लिए, तो इस बार बजेट में करीब करीब दाई हजार करोड रुपिये का प्रावधान किया गया, साथियों, दिल्ली मेट्रों से हमारे सब के आधनी नेता, अटल जी का नाम जुड़ा हुआ है, अटल जी के बहुत प्रयासों के बाद ही, दिल्ली में मेट्रों शुरू हो पाई थी, अब हमारी सरकार का प्रयास दिल्ली में मेट्रो के विस्तार को और बढ़ाने का है बीते पांच वर्ष में करीब सबासो किलोमेटर नई मेट्रो लाइने और असी किलोमेटर से अधिके आरार्टियेज स्विक्रत किये गए है